जय जैन बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज बुधवार और पार्श्वनाथ भगवान का मोक्ष कल्याणक, जिसको मुकुट सप्तमी भी बोलते हैं, हम सबको चाहिए ओम ह्रीं श्री पार्श्वनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला अवश्य फेरें। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले रिश्तों को बिगड़ने ना दें, समय के अनुकूल चलें। क्या करें? मुनिराज को आहार देने का सौभाग्य प्राप्त करें अगर संभव हो तो। वृषभ राशि वाले स्थान परिवर्तन का योग, परेशान बिल्कुल ना हो। क्या करें? नमो सिद्धानम की एक माला फेरें। मिथुन राशि वाले समस्या स्वतः कम हो जाएगी, परिजनों के साथ रहें। क्या करें? श्री अनंतनाथ जी का चालीसा पढ़ें। कर्क राशि वाले समय ठीक है, नई वस्तु का जीवन में आगमन हो सकता है। क्या करें? काले उड़द यथासंभव दान करें। सिंह राशि वाले नौकरी में बाधा का अंदेशा, समय कमजोर है। क्या करें? गरीबों को यथासंभव भोजन कराएं। कन्या राशि वाले सावधानी के साथ निर्णय लें, नए कार्य का भी बहुत अच्छा योग। क्या करें? नमोकार महामंत्र की एक माला फेरें। तुला राशि वाले क्रोध को काबू में रखें, तनाव बिल्कुल ना लें। क्या करें? नमो आर्यानम की एक माला फेरें। वृश्चिक राशि वाले नया सामान खरीदने का दिन, व्यापार में भी फायदे का योग। क्या करें? आटा चींटियों को डालें। धनु राशि वाले परिवार में ध्यान देना बहुत जरूरी, जीवन साथी पर क्रोध ना करें। क्या करें? हल्दी चंदन का टीका माथे पर लगाएं। मकर राशि वाले व्यापार में लापरवाही ना करें, बच्चों को प्यार करें। क्या करें? श्री शांतिनाथ जी का चालीसा एक बार हल्की आवाज में पढ़ें। कुंभ राशि वाले विदेश यात्रा का योग, आलस्य से बचें। क्या करें? भोजन में मिर्च का परहेज करें, मिर्च का त्याग रखें। मीन राशि वाले लंबी यात्रा से बचें, बॉस से बहस ना करें। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का सत्रह नंबर का काव्य सत्रह बार पढ़ें।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर आपके परिवार में कोई भी सदस्य या महिला वाहन से संबंधित व्यापार करते हैं या नौकरी करते हैं, किसी शोरूम में, गाड़ियों के शोरूम में, टू व्हीलर के शोरूम में जॉब करते हैं या उनका स्वयं का वाहनों का व्यापार है, तो चाहिए कि कुंडली अवलोकन के पश्चात डायमंड हीरे को धारण करें। अगर वाहनों से संबंधित व्यक्ति कुंडली अवलोकन के पश्चात डायमंड को धारण करते हैं तो निश्चित रूप से उनके लिए बहुत फायदेमंद साबित होता है। तो ध्यान रखें, कोई भी महिला या पुरुष जो वाहनों से संबंधित व्यापार करते हैं या वाहनों से संबंधित शोरूम में जॉब करते हैं, उन्हें कुंडली अवलोकन के पश्चात डायमंड धारण करना चाहिए। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है भगीरथ जैन जी ने जयपुर से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मेरे दादाजी की उम्र नवासी वर्ष की है और वह पिछले दो साल से बिस्तर पर है। कोई दवाई काम नहीं कर रही है और स्वास्थ्य लाभ उनको हो नहीं रहा है, हम क्या करें? देखिए भगीरथ जैन जी, मैं आपको बता दूं कि आपके दादाजी उम्र के इस पड़ाव पर है कि आप उन्हें धर्म की तरफ प्रेरित करें। साथ ही एक छोटा सा उपाय करें, गुरुवार के दिन स्टील के कटोरे में पानी लेकर उसमें थोड़ी सी केसर डालकर दादाजी के कमरे में रखें। अगर आप ऐसा करेंगे तो उनको थोड़ा सा स्वास्थ्य लाभ भी होगा और उनका मन धर्म से भी जुड़ेगा। और उस रखे हुए पानी को एक हफ्ते के बाद अगले गुरुवार को गमलों में डाल दें और नया पानी भर कर रखें। ऐसा आप लंबे समय तक करें, निश्चित रूप से दादाजी को स्वास्थ्य लाभ भी होगा और उनका मन भी परिवर्तन होगा। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।